तो स्वागत है आपका एक और ब्रेंड यू वीडियो में और आज की इस वीडियो में बात करेंगे गौसेव अपडेट के बारे में इस वीकेंड में कौन कौन सी सेलिविटीज की परसन लाइप में धमाके चलना हैं, केस चलना हैं, लडाईयां हो रही हैं, उन सारी चटपटी खबरों के बारे में बात करेंगे बड़े उससे पहले इस सीरीज का मैं पहला एपिसोड बना चुका हूँ, तो आप जाके आई बटन पर चेक आउट कर सकते हैं, वीडियो काफी ज़ाद कामाल का है, कोई भी अपडेट परसन दाए तो लाइक करना और वीडियो को शेयर करना, और आज की इस वीकेंड अपडेट बहुत ही ज़ाद अच्छी है, तो चली सबसे पहले बात करते हैं, स्पाडर में नोवी होम की फीमिल स्टार के बारे में जैंड आया, उन्होंने अभी हाली में वोग मैगजीन की कबर पर फ्रेंट में आई थी, और उन्होंने इस्टाग्राम पर पोस्ट डाला वो आज फ्रेंट पेज पर हैं, वोग की, और सबसे पहले टॉम वोलेंट का यहाँ पर कमेंट आता है, तीन हार्ट एमोजीस के साथ, जो की बहुत बड़ी बात है, और यही पर ही बॉलीवोड एक्टर रन्वी कबूर ने भी यही चीज कहीं, कि जैंड आया मेरी क्रश है आप लोगों की क्रश है या नहीं मुझे कमेंट शेक्शन में जरूर बताना, चलिए अब बात करते हैं स्पाडर में नोवे होम के एक्टर याने की एंडू गालफरेट से रिलेटेव अपडेट के बारे में, तो एंडू गालफरेट अभी हाली में आराम कर रहे हैं, किसी अपकमिंग मुवी, बार भी मुवी में विजी हैं और ये काफी ज़्यादा सुन्दर लग रही हैं इस कॉस्ट्यूम में, सबसे बड़ी बात ये ऑन सेट पर उनके हस्बेंट मिलने आए थे और धैन उन्होंने हसी मजा करा, खूब पंचात लड़ाईं और ये इमेज ज़्यादा वाइरल होई, चलिए बात करते हैं नेस्ट अपडेट के बारे में जो कि ये बैनालफिक से रिलेटिप, तो जस्ट इलीक के बाद, बैटमनी सुपरमेन के बाद, फाइनली वो रिलेशन्शिप में आ रहे थे जैनिफर लोफिक के साथ, और फाइनली अब हमें उने वाला इस साल वो एक्सपेक्ट कर रहे हैं, तो देखते हैं कि उनको बीबी मिल पाएगा या नहीं इस साल, चलिए बात करते हैं नेस्ट अपडेट के बारे में, जो की है कैट डैनिंग से लेटिप, तो ये काफी कमाल की खुबसूरत तो ही है, और थौल लविन थंड कि उन्होंने किस कर लिया, तो ये काफी ज़्यादा आउकवर्ड लगा था, और उसी के साथ ये इमेज काफी ज़्यादा वाइरल हो गई उसी टैम से, चलिए अब बात करते हैं, फाइनल अपडेट के बारे में, जो की बहुत ज़्यादा कमाल का है, थो लेवन थेंडर की कि थेशा तॉमसन ने अभी हाली में फोटो शूट कराया, जिसमें कि वो काफी ज़्यादा सुन्दर लग रही है, और सबसे बड़ी नोट करने वाली बात, कि उन्होंने ये वी रिविल कर दिया, कि क्रिस एम सुवर्ड की ये लास्ट मोवी हो सकती है, आपको ये झाल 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 झाल